हरियाणा में विधानसभा चुनाव के नतीजे उलटफेर होते दिखाई दिए। हमारे साथ Sonipat के वरिष्ठ पत्रकार हैं, उनसे जानते हैं किन मुद्दों को लेकर अब की बार मतदान हुआ है या सैलजा की नाराजगी Congress पर भारी पड़ी है। क्या मानते हो अब की बार किन मुद्दों को लेकर है ये रुझान पलटे हैं? क्योंकि Congress की सरकार बनती दिख रही थी, अचानक भाजपा की सरकार बहुमत से आ गई। भाजपा दफ्तरों में कोई तैयारी भी नहीं थी, जिस तरह जश्न के लिए मिठाई बनवाई जाती है उस तरह की तैयारी भी नहीं थी।
यहाँ एक बात देखने को मिली कि Congress ने Congress को हरवाया है। Congress का बूथ मैनेजमेंट तक देखें, बूथ मैनेजमेंट भी साफ नहीं था, हल्का था, और बीजेपी ने एकजुट होकर चुनाव लड़ा है। बीजेपी का क्षेत्र में प्रचार भी बढ़िया था और उन्होंने एकजुट होकर चुनाव लड़ा। एक भी नेता कहीं नाराज़ नहीं दिखा, कोई नाराज़ दिखा तो उसे कंट्रोल काबू में किया गया। Congress हवा में चुनाव लड़ गई, इसलिए चुनाव में हार हुई है।
क्या कुमारी सैलजा की नाराजगी भारी पड़ी है?
बिल्कुल भारी पड़ी है। अगर कुमारी सैलजा का कहीं विरोध होता है, कहीं उसके खिलाफ टिप्पणी होती है, तो Bhupinder Hooda ने एक मंच से ज़रूर कहा कि वह हमारी बहन है और उसको हम उस आदमी का विरोध करते हैं जिसने भी कहा, वो पार्टी का आदमी नहीं है। लेकिन क्या Bhupinder Hooda ने सैलजा को फ़ोन किया, क्या उसको बुलाया या उसको खुश किया? जब वह दस दिन से प्रचार में नहीं थी तो उसको जाके मनाना चाहिए था।
शांति भूषण जी हमारे साथ वरिष्ठ पत्रकार हैं। शांति जी, Sonipat को Bhupinder Hooda अपना गढ़ बताते थे कि मेरा गढ़ है, अब तो चार चार सीट को बीजेपी के पास गई है, एक निर्दलीय एक Congress का है। किस तरह देखते हो इसको?
दरअसल क्या है कि हुड्डा का जो गढ़ था Sonipat, वो पिछले विधानसभा चुनाव से टूटना शुरू हो गया था। जब बीजेपी को यहाँ से दो सीटें मिली थी, राई से और दो जगह जीत मिली थी, राई से और गन्नौर से, और दोनों ही कभी बीजेपी की सीट नहीं रही थी। पहली बार बीजेपी दोनों जगह जीती है, बल्कि बीजेपी अपनी जो परंपरागत सीट है Sonipat, वो हार गई थी। ठीक है, और दूसरे क्या है कि अब की बार
Sonipat Sonipat सीट का हम जिक्र करें तो पंजाबी वोटर सबसे ज़्यादा है यहाँ पर, जातीय समीकरण देखें तो। अब क्या लगता है बीजेपी के पास एससी भी, ओबीसी भी, पंजाबी भी, जाट भी, कुछ जाट वोट भी बीजेपी को गए हैं?
बिल्कुल, जाट वोट बीजेपी को हर चुनाव में मिलते रहे हैं और मिले हैं, वो संख्या कम हो सकती है, लेकिन जो बीजेपी का वोटर है वो चुप रहता है, वो हल्ला गुल्ला हल्ला गुल्ला नहीं करता है। और सभी इवन जो है मुसलमानों ने भी Sonipat विधानसभा में बीजेपी को वोट किया है। और दूसरी बात है कि ये बीजेपी सत्ता में कैसे आई, एक्चुअली बीजेपी ने ग्राउंड वर्क किया था, उसके उसका संगठन बूथ स्तर तक था, जबकि Congress के पास संगठन नाम की कोई चीज़ ही पूरे हरियाणा में नहीं थी। और Congress जो है वो सिर्फ दो तीन चेहरों के नाम से ही जो है चुनाव लड़ रही थी, संगठन गायब था और उन्हीं के समर्थक जो थे वो काम कर रहे थे, बाकी लोग निष्क्रिय थे। जिसको जहाँ टिकट मिला जिसके उसी के समर्थक काम कर रहे थे, बाकी सब निष्क्रिय थे। दूसरे
मुद्दे मुद्दे थे किसान, किसानों की नाराज़गी, पहलवान, जवान, इनको लेकर Congress मैदान में थी।
देखो, किसानों की जहाँ तक बात है, किसान और पहलवान, ये जो हरियाणा में जो है ये एक मजबूत वर्ग है। भाई पहलवान के पास ताकत होती है, किसान के पास ज़मीन है। और दूसरे क्या है कि किसानों की इमेज ख़राब की, जो पंजाब से जो लोग आए थे उन्होंने हरियाणा की, हालांकि हरियाणा के किसानों की वो इन्वॉल्वमेंट उस तरह से नहीं थी, लेकिन उन्होंने जो माहौल ख़राब किया यहाँ पे आकर के, उसके बाद से जो दूसरे वर्ग के हैं, जो <clears throat> किसान और पहलवान से इतर जो उनसे कमज़ोर वर्ग के लोग हैं, उनका भी पोलराइजेशन हुआ। वो लोग भी इकट्ठा हुए, उन्हें लगा कि जब ये इकट्ठा हो रहे हैं तो उसका उसके कारण भी पोलराइजेशन हुआ और वो Congress के खिलाफ गया।
जाटलैंड माना जाता SONIPAT को, जाटलैंड है, सभी सीटें हार गए। क्या पुराने विधायकों को टिकट देना, सेटिंग गेटिंग का फार्मूला भारी पड़ा Congress पर?
देखिए, ये मैं जब से 2005 का चुनाव हुआ उस वक्त Congress ने यहाँ पे जो Congress के का जो वर्कर था, जो वास्तव में फील्ड में काम किया था, उनकी जगह से उन्होंने एक तरह से रजवाड़ों को को प्राथमिकता दी। जैसे जगबीर मलिक वहाँ से, फिर वो बड़ौदा से कौन हुड्डा थे, कोई समथिंग कृष्ण हुड्डा थे, और जयतीर्थ को टिकट दी यहाँ से, वो रिजक राम के वो थे कुलदीप सर, हाँ जयवीर वाल्मीकि के पिताजी भी शायद विधायक रहे हैं, उनको दी।
कृष्ण हुड्डा, जयवीर वाल्मीकि को,
और गन्नौर से जो है कुलदीप शर्मा को टिकट दी, वो पंडित चंदीलाल शर्मा के बेटे थे। लेकिन जो हुड्डा के साथ संघर्ष में जो लोग थे वो लोग आप आप तरह से एक आपने परिवारवाद को बढ़ावा दिया। एक रजवाड़े टाइप की होगी थी भी, उसका फादर विधायक था तो वो बेटे को भी विधायक बना दिया। जो जिन लोगों ने वास्तव में संघर्ष किया था Congress को लाने के लिए, उनमें से किसी को, नए नए लोग जो थे जुड़े थे हुड्डा के साथ, उनमें से किसी को टिकट नहीं मिला। और इसी का चलो उस टाइम तो हुड्डा की लहर नहीं, Congress की लहर थी और चौटाला के खिलाफत थी, तो इस वजह से सब जीते। लेकिन धीरे धीरे करके जो Congress और दूसरे क्या छवि होगी कि जो इनेलो की छवि थी हुड्डा के आने के बाद वही छवि जो है Congress की होती चलेगी
इनेलो के कार्यकर्ता Congress में आ गए, हवा में बातें करने लगे थे, सरकार आ रही है, सरकार आ रही है, सरकार आ रही है।
जी। हाँ, ये सब हवा हवाई जो प्रचार था। दूसरे क्या था कि बीजेपी ने ग्राउंड वर्क भी किया और उसने जो एक मुद्दा दिया था कि बिना खर्ची बिना पर्ची, उसने भी काम किया। कुछ लोग लगे भी होंगे ऐसी बिना खर्ची के बिना पर्ची के। दूसरे डेवलपमेंट भी एक मुद्दा था, जिस जो गरीब और शरीफ वोटर है उसने इन सब चीज़ों से उठ करके बीजेपी के पक्ष में मतदान किया। ये बीजेपी की सबसे बड़ी ताकत थी, गरीब और शरीफ वोटर, जिसको अपना काम नहीं कराना, जिसको कोई लेना देना नहीं है पॉलिटिक्स से, उसको लगा कि अमन चैन है, कोई आतंक का, भय का या इस तरह का करप्शन का माहौल नहीं है। ये चीज़
ये एक ये एक बड़ी बात है। हमारे साथ संजीव कौशिक भी है। दलित वोटर की बात करें, ओबीसी वोटर अब की बार कहीं ना कहीं को, को, Congress कहती है कि दलित वोटर हमारी तरफ आया, पर लगता नहीं कुमारी सैलजा की नाराजगी जिस तरह दिख रही थी।
नहीं, जैसे अब भारतीय जनता पार्टी ने एक निर्णय लिया, मनोहर लाल खट्टर को वो करके फिर नायब सैनी को लिया, तो नायब सैनी को आने से ही ओबीसी वर्ग वोटर था जो बीजेपी की तरफ आ गया, जो Congress से था। और इन्होंने कहा कि आरक्षण का वर्गीकरण ए और बी करेंगे, उससे भी काफ़ी दलित थे जो कमज़ोर थे, जो उनको आरक्षण का लाभ पूरी तरह नहीं मिल पा रहा था या जिनको कम मिल रहा था, तो वो भी एकदम वोटर छिटक कर, Congress से छिटक कर इसकी तरफ आ गया, बीजेपी की तरफ आ गया। और जो सैलजा के खिलाफ जो बयान दिए हैं Congress वर्करों ने, हुड्डा ने उसका खंडन नहीं किया या खंडन किया तो देर से किया, और उसको मंचों पे नाराज़गी, राहुल गांधी ने हाथ तो मिलवा दिए लेकिन दिल नहीं मिला पाए, तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा फर्क पड़ा है। और बीजेपी का जो बूथ मैनेजमेंट था, जो इन्होंने बूथ प्रमुख, शक्ति केंद्र प्रमुख जो बना रखे थे, Congress के पास संगठन ही नहीं था। बिना
Congress Congress कहती है कि हमारा कार्यकर्ता चुनाव लड़ता है।
नहीं, Congress के पास कार्यकर्ता ही नहीं था। कार्यकर्ता तो वो होगा ना, आपके पास जिला अध्यक्ष हो, मंडल अध्यक्ष हो, बूथ केंद्र प्रमुख हो, शक्ति केंद्र प्रमुख हो, कुछ भी नहीं था Congress के पास। Congress को था कि भी लहर में हम जीत जाएंगे, और लहर में ही सब वो हुआ। जो पढ़ा लिखा वर्कर था उसके ऊपर
जो जो पुराने विधायक हैं, जगबीर मलिक है, जयवीर वाल्मीकि हैं, उनको टिकट देना कहाँ तक ठीक मानते हो?
नहीं, जो पुराने विधायकों जैसे पांच बार जगबीर मलिक को हो गए, जयवीर वाल्मीकि तीन बार हो गए, तो पुराने विधायकों को जो टिकट मिला है उससे नए Congress के जो वर्कर थे वो काम नहीं कर पाए। उनको लगा कि भाई ये तो इनका ही हो गया, इनकी बपोती होगी। नए वर्करों को टिकट नहीं दिया। जैसे बीजेपी ने अपने टिकट चेंज किए हैं, राई से चेंज किया, Sonipat से चेंज किया, खरखोदा से चेंज किया है, तो बीजेपी नए नए चेहरों को लाई है। नए चेहरों से आने से भी नया जुड़ाव हुआ है, नए वर्करों में संचार हुआ है।
ओबीसी वोटर में भी सेंधमारी नहीं कर पाई Congress.
नहीं, ओबीसी वोटर तो जब नायब सैनी ने मुख्यमंत्री शपथ ली थी, ओबीसी वोटरों को उन्होंने अपनी तरफ खींच लिया और उसको ओबीसी वोटरों को Congress अपनी तरफ कर ही नहीं पाई है। ना कोई उनका नेता, बड़ा नेता ऐसा कर पाया, ना कोई बयान दे पाया। ओबीसी वोटर और दलित वोटर और इधर से पंजाबी और ब्राह्मण और 30 से 40 परसेंट जाट वोटर, जो पढ़े लिखे जाट थे, जो सोशल मीडिया जो इनका था वो बिल्कुल बहुत ही मजबूत है बीजेपी का। Congress के पास है नहीं सोशल मीडिया, Congress समझ ही नहीं पाई, जनता की नब्ज ही नहीं समझ पाई, इसलिए Congress हारी है। पुराने विधायकों पे इन्होंने अपना वो रखा है, दाव खेला, भरोसा रखा है, उससे भी लोगों के प्रति नाराजगी थी। एक विधायक दो बार बन गया, तीन बार बन गया, आप उसी पे अपना दाव खेल रहे हो तो उससे नाराजगी तो होगी ना।
सीएम बनने के चक्कर में उन विधायकों को मैदान में उतार दिया।
हाँ बिल्कुल, उन विधायकों को मैदान में उतारा और नए लोगों को लगा कि भाई ये तो इनका ही हो गया, हमारा तो कुछ होगा नहीं, तो वो या तो निर्दलीय लड़े हैं या फिर उन्होंने Congress के खिलाफ काम किया है।
हमारे साथ नीरज भी है। नीरज, जाटलैंड में बड़ी सेंधमारी हुई है अब की बार, जाट वोट परसेंटेज भी कुछ बीजेपी की तरफ गया है।
जी। जी बिल्कुल, जाट जो पढ़े लिखे जाट थे, जिन्होंने मोदी साहब ने जब एक नारा दिया था कि हम बिना खर्चे बिना पर्ची के आपको जॉब देंगे, वो चीज़ जाटों के ऊपर बहुत इफेक्ट डाला उन्होंने और इसी वजह से जाट वोट फोर्टी परसेंट तक बीजेपी की तरफ गया, जो Congress की हार का सबसे बड़ा कारण था।
अब चार चार सीट को बीजेपी को जाना, हुड्डा कहते थे मेरा घर है Sonipat, यहाँ भी नहीं बचा पाए।
वो इसलिए नहीं बचा पाए क्योंकि हुड्डा का main vote bank Jat vote bank है, जो कि उनसे 40 परसेंट टूट गया। उसके साथ में बीजेपी की जो मैनेजमेंट है वो बहुत अच्छी है, जिसका फ़ायदा बीजेपी को टिकटों के सीटों के रूप में मिला है।
हमारे साथ है चाचा जी, दलित वोटर अब की बार बीजेपी को बहुत गया है, लोकसभा में कुछ और खेल था, अब की बार कुछ और खेल था।
दलित वोट अब की बार बीजेपी की तरफ हंड्रेड परसेंट गया है, ये आप सही कह रहे हैं, क्योंकि दलितों में एक बात खास तौर पे गई है कि जाट मुख्यमंत्री को उन्होंने पसंद नहीं किया है। बीजेपी ने ये दांव चार महीने पहले खेला, एक ओबीसी उम्मीदवार को, नायब सैनी को सीएम बनाया। तो
अगर नायब सैनी सीएम नहीं होते तो हरियाणा में बीजेपी की सरकार मुश्किल थी फिर।
हाँ, वो मुश्किल थी। अगर मनोहर खट्टर को अगर रखते तो फिर आ, मुश्किल हो सकता था। इसमें नायब सैनी दलित और बैकवर्ड को जोड़ने में कामयाब रहे हैं। उन्होंने आ, आ, कुछ घोषणाएं भी की हैं दलित के लिए और ओबीसी समाज के लिए, तो वो कामयाब इस मुद्दे पर कामयाब रही है बीजेपी।
अब की बार जो निर्दलीय उम्मीदवार मैदान में थे उन्होंने भी Congress का खेल बिगाड़ा है।
हाँ, उन, उन्होंने बहुत ज़्यादा खेल बिगाड़ा है। जैसे कपूर, आप देखो कपूर नरवाल वैसे थोड़े कम वोटों से आ रहे हैं। गोहाना में जैसे हर्ष छिकारा और ये अपने, हाँ जीत सकती थी, हर्ष छिकारा और राजवीर अन्ना होते जीत सकते थे।
भरत छिकारा नहीं होते तो Congress जीत सकती थी।
एक सबसे बड़ी वो रही कि आम जनता में बिना खर्ची पर्ची के जो चला नौकरी का, और जो Congress को नेताओं के जो बयान है कि हम नौकरी देंगे, जो मतलब पढ़े लिखे नौजवान थे वो सारे बीजेपी तरफ हो गए बिना खर्ची पर्ची, क्योंकि जो मेहनत करता है युवा उसको था भाई मैं अपनी मेहनत के बल पे नौकरी प्राप्त करूं, ना कि किसी अनुकंपा के आधार पर। तो एक ये भी बीजेपी का प्लस पॉइंट रहा कि उन्होंने बिना खर्ची पर्ची के नौकरी उसको बुलाने में कामयाब रही बीजेपी।
शांति जी, लगता है कि निर्दलीय जिस तरह से गन्नौर में बीजेपी Congress दोनों को साफ कर दिया, खरखोद वहाँ की बात करेंगे राई की, राई में निर्दलीय प्रत्याशी आया प्रतीक शर्मा, उसने भी खेल बिगाड़ दिया वहाँ पर।
जी बिल्कुल, एक बड़ा चंक जो है निर्दलीय, जो पहले किसी पार्टी में सक्रिय थे और बाद में निर्दलीय वो मैदान में उतरे, उन्होंने एक बड़े चंक को प्रभावित किया। और वो क्या था कि उसमें समीकरण अलग अलग हुए। जैसे जैसे आप गन्नौर की बात करें तो गन्नौर में जो Congress का बड़ा वोट बैंक था, जाट वोट बैंक, वो जो है निर्दलीय के साथ शिफ्ट हो गया और जो बीजेपी का था वो उसके साथ रहा, लेकिन इसलिए जो है Congress वो वहाँ पे हार गई। हालांकि बीजेपी और Congress दोनों को हार मिली, लेकिन इसी तरह से जैसे ब्राह्मण कंडी
कहीं ना कहीं लगता नहीं कि जाट नॉन जाट की खेल हुआ पूरा।
इसमें दो जो है, जब भी कोई चुनाव होता है उसमें छः सात फैक्टर काम करते हैं, एक, एक कास्ट का फैक्टर भी काम करता है, लेकिन वो मुझे लगता है कि अब की बार उतना बड़ा नहीं था, उसका मतलब प्रभाव उतना ज़्यादा नहीं था, क्योंकि जाटों ने भी बीजेपी के पक्ष में अब की बार मतदान किया है। उसमें ऐसे जाटों ने मतदान किया है, एक तो जिसमें युवा वर्ग था, दूसरा शिक्षित वर्ग था। लेकिन जो ट्रेडिशनल जाट जिनको बोलते हैं कि जो शोर खुल के आते हैं, उन लोगों ने तो Congress को वोट किया है, लेकिन जो शिक्षित था और जो समझदार।
ऐसा लगता था कि बीजेपी की सरकार बनेगी, जिस तरह से रुझान भी आ रहे थे, लगातार कह रहे थे कि Congress की सरकार बनती दिख रही है, सीएम रेस को सीएम बनने के चक्कर में कहीं सरकार तो नहीं गंवा दी।
देखिए, इसमें जो इन्होंने माहौल किया कि बीजेपी जा रही है, Congress आ रही है, और Congress के नेताओं के जो दो तीन तरह के बयान आए, जैसे करप्शन को लेकर के था, एक नीरज शर्मा का बयान था कि हम नौकरियों को लेकर के, उससे जो शिक्षित वर्ग है, चाहे किसी भी जाति का था, उसको लगा कि ये तो हमारे ऊपर कुठाराघात होगा, तो ऐसे में तो ना ना ही आए Congress तो अच्छा है।
नौकरियों को लेकर।
तो इसका प्लस पॉइंट तो गया, इसका विपरीत प्रभाव जो है ना, विपरीत वो गया है Congress के।
अशोक तंवर ने एक घंटा पहले पार्टी छोड़ी, फिर Congress को ज्वाइन किया, आप क्या मानते हो?
जी, Congress असल में उसका उनका फैसला गलत था और इसका भी प्रभाव पड़ा है, तो इसका भी फ़ायदा एक कहीं ना कहीं बीजेपी को हुआ है। अब ऐन वक्त पे जा रहे हैं, छः महीने पे, आप दो दिन पहले बीजेपी में आए, बीजेपी ने आपको लोकसभा का चुनाव लड़वाया और अब विधानसभा चुनाव चुनाव से ठीक पहले आप वापिस जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं बीजेपी के प्रति एक वर्ग की कुछ लोगों की सैम्पथी जो बोलते हैं, सहानुभूति थी, तो वो उसका भी फ़ायदा बीजेपी के पक्ष को हुआ है।
देखिए, हमारे साथ Sonipat के सीनियर पत्रकार थे, उनका कहना कि अब की बार जो नौकरी को लेकर बिना खर्ची पर्ची की बात थी, जो Congress के कुछ विधायक लगातार कह रहे थे कि लो नंबर लेके आना, नौकरी हमारे हिस्से में आएंगी, वो भी Congress पर भारी पड़ा है और कहीं ना कहीं सैलजा की नाराज़गी Congress के लिए भारी पड़ी है, जो बीजेपी की सरकार प्रदेश में बनने जा रही है। Sonipat से पवन राठी, हरियाणा तक।